असलाम अलेकुम दिस विश्मनार शूब विद फ्लोर प्लेनर और होग यूज आगई जाओ आए तोड़ी आप टॉड़ी टाक अबॉट अब फीच्वर फोल सेल अफ बी ए बहुत जादा कमेट जब फेस्बुक पर आ रहे होते हैं या यूट्यूब वीडियो के कमेट्स मे बिजनस में रिस्कम होता है और दूसरी तीसरी चीस इसमें बिसिकली यह होती है कि आपको थोड़ी इंवेस्मेंट के साथ आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं और आपके जैसे ही आपकी पहली सेल आती है आपकी प्रॉफिट जो है बेसिकली अर्निंग शूरू हो जाती है जिसकी बिजनस स्टार्ट के लिए बहुत इजी हो जाता है इंट्री बेरियर कोई इतना बड़ा नहीं है आपको जैसे प्रपोजल की जरूत होती है आपके जैसे एप्रॉफल होता है प्रपोजल का और आपको अर्डर्स पहुंचता है तो उसके बाद आपकी सेल्स आना मैक्सिमम परड़क्स आप एड़ कर सकते हैं तो वो चीज़ें जो है ओनेसली इसी बिजनस तो स्टार्ट और इसमें जो है इसी मनी लगती है थोड़ी सी बट यस यूवाफ टूर एफट एंड यूर मनी बट स्टिल येस लुक्स लाइक इस वेजिए देन प्राइब सब्सक्राइब हो जाएगा क्या होगा क्या होगा क्या नहीं और डिफेंट क्वेस्टेंस की बात करूं जो क्या आल्मों सिक्सियर्स होने वाला मार्केट के अंदर और जहां तक मुझे ये लिगता है कि आने वाले टाइम के अंदर मार्केट जो होरसेल को इतना फेवर करती हुई नजर नहीं आती है उन लोगं के लिए फेवरेबल बिसनस होगा जो एक्सक्लूसिफली जो है उने ही को पड़क्ट जो हो मिल रहा होगा किसी दूसरे को पड़क्ट नहीं अगर वो ब्रैंड बे पहुद जयसा कि मैंने स्टारट में कहा कि यहां पर आपको अप्तोयाशिशन नहीं करने है कुछ ऐसा नहीं करना यह लोगे देती है वहां पर यह नेगटिव एफेक्ट भी रखती है वह नेगटिव एफेक्ट यह कि जब आपका चीजों पर कंट्रोल नहीं है ना तो फिर आप मार्केट के फ्लो के साथ ही चलेंगे जो आपके पास एक ही आप्षिन बजता है वह लो प्राइस के लावा आप ऐसाच क होंगे सेम एफट डाल रहे होंगे और इसी तरह से वह भी कोशिश कर रहे होंगे to get the buy box as soon as they can or as many times as they can तो उसमें जो है वह यह होगा सो आपके पास प्राइस फाइट बजेगी और जब आप प्राइस फाइट करते है नॉर्मली एंड स्टोरी यह होती है कि कोई ज़्याद की documents requirement आती है और अगर नहीं सब्मेट की जा सकती है आपके account level की ओपर तब भी आपके लिए problems होती है सो मुझे लगता है जहां तक मैं अपनी understanding कहूंगा वो यह कि आने वाले दिनों में यह business इतना कोई profitable नहीं रहेगा सिर्फ उन लों के लिए business है जो exclusively लेते हैं और यह इतना bulk में लेते हैं कि यह दूसरों को जो है वो prices में अच्छी fight दे सकते हैं सो उन लों के लिए तो यह कहीं considerable business नजर आता है otherwise यह है यह थोड़ा सा problem करेगा मेरे ख्याल में और यह मुझे कुछ जादा लंबी देर चलता हुआ नजर नहीं आता क्योंकि ब्रैंड्स पर खुद सोचना शुरू हो जाएंगे कि why they are selling you on a low price if they can make much money on Amazon क्योंकि एक टाइम सकते हैं उनके लिए यह सही है क्योंकि देखो at the end of the day आप एक seller से भाय कर रहे हो और वो खुद brand owner है खुद manufacturer है वो आपको बिल्कुल सही है wholesale price पे दे रहा है लेकिन उसके पास इतनी space है कि वह आप सब को price में पीछे चोड़ सकता है और वो अपनी sales को multiply कर सकता है so बहुत सा और end of the day उनी की listings है उनी के उपर reviews आ रहे हैं तो उनको को damaging point पे नहीं है so यह सारी चीज़े I hope के end point वही था कि मुझे जहां तक लगता है कि यह business long run वाला नहीं है ज्यादा short term के लिए ठीक है एक साल डेट साल max लेकिन उससे ज्यादा के लिए मुझे लगता है कि आपको consider कर यह इस business को इतना bulk में ले जाएं ताके आपके लिए आने वाले दिनों में जब आपके कुछ products नहीं भी perform कर रहे तो कुछ दूसरे products जो हैं वो perform कर सके so I hope you will got the package so you got the message and I'll get back to you with another video till the time thank you so much and Allah Hafiz